बॉलीवुड एक्टर इरफान खान की तबीयत एक बार फिर से बिगड़ गई थी, जिसके चलते उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। कई दिनों से इरफान खान हॉस्पिटल में एडमिट थे। एंडोक्राइन ट्यूमर की जंग लड़ रहे थे बॉलीवुड एक्टर इरफान खान। जो सबसे बड़ी खबर आ रही है कि इरफान खान की हॉस्पिटल में मौत हो गई। आपको बताते हैं कि वो पिछले कई दिनों से कैंसर से जूझ रहे थे। ये एक ऐसा कैंसर है जो बहुत कम पाया जाता है, न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर, जिसकी जंग वो लड़ रहे थे अपनी ज़िंदगी से और आज वो अपनी ज़िंदगी की जंग हार गए। इरफान खान की मानसिक हालत पहले ही ठीक नहीं थी, क्योंकि मां के खोने का शौक वो मना रहे थे। अभिनेता की मां सईदा बेगम ने शनिवार को जयपुर में अंतिम सांस ली, जहां वह रहती थी। हालांकि चल रहे लॉकडाउन के कारण अभिनेता शारीरिक रूप से अपनी मां के अंतिम संस्कार में शामिल नहीं हो सके। कथित तौर पर वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से उन्होंने अपनी मां का अंतिम संस्कार किया था।